फाइनली भारत पे कार्ड मेशिन हमें रिसीब हो चुका है अगर आप आपकी सौब में कार्ड मेशिन लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखे तक चरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ लाय प्रूप के साथ कैसे आप भारत पे स्वीफ मेशिन आडर करेंगे और उसको कैसे आप सौब में लगाएंगे और साथ इसाथ में आपको भारत पे सौил मेशिन का आउन्वरक्सिंग और रीवीव भी बताने वाला हूँ इस वीडियो में सबसे पहले आपको भारत पे application को open कर लेना है और यहां पे आपको payment section में click करना है और sweep section में चले आना है तो यहां पे आपको देखने के लिए मिलेगा instant settlement, zero rental offer, seven day free tile भारत पे sweep machine card तो यहां पर मैंने जो है अपना process आधा complete करके रखा हुआ था तो उसलिए मुझे यहां पर continue का option दिखाई दे रहा है अगर आप first time इसको करेंगे तो सबसे पहले आपको यह आपके business details पूछेगा जो की बिल्कुल basic सा है आपको आपकी soft के details, soft के address आपका कौन से category में soft आता है उस सबको fill कर देना है first category में second option में आपको आपकी KYC complete करना है KYC complete करना बहुत हीजी है आपका आधार कार्ट, pen card के मदद से आपका KYC complete कर लेना है और third step में आपको बोला जाएगा pay for bharas sweep आपके सामने दो option खुलके आ जाएगा जो है एक rental और दूसरा जो है lifetime plan अगर आप चाते हैं आपके machine को rental में नेलना तो आपको 200 रूपिया मंद का rental देना पड़ेगा और साथी साथ 200 रूपिया sim and software fee भी देना पड़ेगा अगर आप चाते है lifetime plan के लिए खरितना आपको जो है 4000 रूपिया machine का कीमत पड़ेगा और 200 रूपिया sim और software fee जो software का maintenance के लिए 200 रूपिया आपसे charge लिया जाएगा लेकिन lifetime plan में आपको 2000 रूपिया cashback मिल जाएगा एक साल के बाद तो हम चाते हैं अपने machine को rental में खरितना तो यहां पर हमें एक set of fee जोए वो लिया जाता है 2000 रूपिया का और 7-7 18% GST लगता है तो हमाला जो rental में इसको लेने के लिए आपको 2360 रूपिया pay करना पड़ेगा इनको और 7-7 महीनी का 200 प्लस 2400 रूपिया का rental देना पड़ेगा पर मन्त तो इसके अंदर भी हमें 2 option देखने के लिए मिलता है less than 1.2 lakh in a month more than 1.2 lakh in a month अगर आप एक महीने के अंदर 1.2 lakhs से कम uses करेंगे तो आप उपर वाले option को select करेंगे अगर 1.2 lakhs से ज़्यादा यूज करेंगे तो नीचे वाले option को select करेंगे साथ साथ ये return policy के साथ आता है अगर आपको किसी कारण machine आपको पसंद नहीं आता है तो आप इसको return कर सकते है 7 day का trial period आपको देखने के लिए मिलता है तो हम इसमें continue के ओफर क्लिक करेंगे और आप किसी भी platform से payment कर सकते जैसे की उफी आई, google fair, networking, credit card, debit card और भारत फे account से भी payment कर सकते हैं तो चलिए हम भारत फे card machine को unboxing करते हैं देख सकते हैं कुछ इसी तरफ के packet में मिला है हमें भारत फे swift card machine जो की box काफी premium सा feel हो रहा है हाथ में देख सकते हैं यह जो है काफी सारे multi language के साथ आता है आप चाहें तो किसी भी language में इसको यूच कर सकते हैं तो देखिए हम इसको पहले unboxing कर लेते हैं इसके अंदर हमें भारत पे swift सबसे front में लिखा हुआ मिलता है और अंदर हमें हमारे machine के साथ एक roll और एक roll हमें machine का अंदर भी देखने के लिए मिलता है हमें एक adapter और USB cable देखने के लिए मिलता है इस machine को charge करने के लिए इस तरफ से आप इस machine को open करके इसके अंदर roll को डाल सकते है या फिर निकाल सकते है पीछे हमें एक battery और sim salt देखने के लिए मिलता है sim हमें इसमें geo sim के साथ मिलता है ये भारत पे swift machine काट तो देख सकते हैं कुछी इस तरफ से geo sim आपको इसमें इंसर्ट करने के लिए salt मिल जाएगा हलाग इसमें 2 salt दिया गया है sim 1 और sim 2 लेगिन एक sim ही काफी है इसको चलाने के लिए पता नहीं दूसरा sim क्यों दिया हुआ है उससे पहले हम इसको boot out कर लेते हैं आप हमें option खुले के आ गया है one GPRS to Wi-Fi तो आप GPRS और Wi-Fi दोनों के मदद से इस machine को चला सकते हैं लेकिन मैं आपको suggestion करूंगा अगर आप first time इसको boot कर रहे है तो आप इसको Wi-Fi से connect कीजिए क्योंकि आपका जो GPRS है उसमें आपका internet नहीं चलता है तो जिसके करान यह जो है आपका data डाउनलोड होने में बड़ा परिशानी होता है मैंने भी बहुत बार ट्राइ किया GPRS geosim से लेकिन यह जो है connect नहीं हुआ बात में मैंने इसको अपने Wi-Fi से connect करके इसका जो setup है फार्स टाइम जो setup है उसको complete कर दिया यह है इसका interface वारत sweep और Wi-Fi से connect है तो Wi-Fi का symbol आ रहा है या फिर आप आपके card को swift कीजिए या फिर नीचे insert कीजिए या फिर आप tab and fare भी कर सकते है वह future में इसमें also available है तो हमने अपने card को नीचे insert कर दिया है यहाँ पर amount डालेंगे जो की 10 रूपिया उसके बाद हम इंटर में click करके अपना जो card का फीन है वह डाल देंगे तो देख सकते एप्रूब हो गया वान टू प्रिंट रिसिप्ट तो आप वान प्रेस करेंगे तो आपका रिसिप्ट जो इफ्रिंट होगा और अगर आपको customer coffee भी चाहिए तो आप इंटर दवाएंगे तो आपको customer coffee भी देखने के लिए मिलेगा तो दोस्तो ये था भारत पे सुईप मेशिन कार्ड का फूरे details वीडियो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी helpful मिला है तो प्लीज हमें subscribe कीजिए आज के लिए इतना ही जय हिंद बंद मातरम